आम आदमी पार्टी से Ashok Tanwar ने इस्तीफा दे दिया था। दरअसल आज उन्होंने शनिवार को भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया। इस दौरान हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और BJP के राष्ट्रीय महासचिव अरुण सिंह मौजूद रहे। BJP में शामिल होने के बाद Ashok Tanwar ने कहा कि जिन लोगों ने मेरे साथ अलग अलग जिम्मेदारियों में काम किया है वो सब मेरे साथ हैं। जल्द ही बड़ी रैली में सबको शामिल कराया जाएगा। उन्होंने कहा कि pm modi के नेतृत्व में देश बदला है, देश की एकता अखंडता को लेकर माहौल बदला है, देश शीर्ष पर पहुंचे उसको लेकर एक टीम के रूप में काम हुआ है। विकास यात्रा में जब देश सौ साल पूरा करेगा उसमें मैं भी उसका सहभागी बनूंगा। दो दिन बाद अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी, उससे पहले मैं भी BJP के परिवार के सदस्य के नाते आज शामिल हो रहा हूं। मैं तो सामान्य परिवार से आता हूं, हमारा एक ही लक्ष्य होगा, पुराने सभी रिकॉर्ड तोड़ चार सौ का आंकड़ा पार करेंगे। तंवर ने आगे कहा कि pm modi जो भी गारंटी देते हैं उसे पूरा करते हैं, चाहे वो किसी भी रूप में हो। हमने बहुत से लोगों को देखा है जो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की तस्वीर तो लगाते हैं, लेकिन बाबा साहेब के विधानसभा में उनका कोई विश्वास नहीं। वो लोग केवल छल कपट के माध्यम से धोखा देने में लगे हुए हैं। ऐसे धोखेबाजों को दो हज़ार चौबीस में जनता सबक सिखाने का काम करेगी। तंवर ने BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा का आभार भी जताया। बता दें, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने तंवर के BJP में शामिल होने को लेकर कहा कि आज हरियाणा BJP के विस्तार को लेकर बहुत महत्वपूर्ण दिन है। कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और वर्तमान में आम आदमी पार्टी के पदाधिकारी BJP में शामिल हो रहे हैं। BJP में सबका स्वागत, सभी को यथा योग्य सम्मान मिलेगा। Ashok Tanwar से मेरा भी संबंध है, ये मेरे भांजे लगते हैं, इनकी माताजी और मेरा गांव एक ही है। सीएम ने आगे कहा कि कांग्रेस में रहे तो मुझे कष्ट हुआ, कांग्रेस नेताओं ने इन पर हमला किया, उससे अलग होने के बाद इनकी ट्रेन गलत रास्ते पर चली गई और आम आदमी पार्टी में पहुंच गए, लेकिन अब सही रास्ते पर ही आ गए हैं, इनको खुद अनुभव हुआ है। बता दें कि BJP शामिल करते ही Ashok Tanwar का ये आपके खिलाफ तगड़ा वार था। दरअसल Ashok Tanwar ने arvind kejriwal सरकार पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा है कि उनकी पार्टी में भ्रष्टाचार के चलते ही उन्होंने BJP का दामन थामा है।